आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूं टाटा मोटर्स की Salary स्लिप, वो भी टाटा मोटर्स के एम्प्लॉय की जो कंपनी बेस पे जो काम करते हैं उनकी Salary स्लिप आज दिखा रहा हूं, ताकि अगर आपके पास कोई कंफ्यूजन हो कि टाटा मोटर्स में आखिर जॉब मैं करूंगा तो आपको मुझे Salary कितनी दी जाएगी, तो इस वीडियो को आपको देखने के बाद वो सारी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। क्योंकि आपको पता होनी चाहिए टाटा मोटर्स में जॉब लेने से पहले कि इन हैंड आपको Salary कितनी दी जाएगी और किन किन चीज़ों के लिए कितने कितने पैसे काटे जाते हैं, तो आपको वो पूरी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मिल जाएगी। तो इस वीडियो को आप ध्यान से देखिए ताकि स्टेप बाय स्टेप आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो आप यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ जो ये Salary स्लिप यहाँ पे दिया गया है सितंबर मंथ 2020 का है, यानी कि लास्ट मंथ का ही ये Salary स्लिप है। और ये जो यहाँ पे नैनो लिखा है, अहमदाबाद नैनो है, तो ये टाटा मोटर्स का जो नैनो प्लांट है अहमदाबाद डिस्ट्रिक्ट में, ये उसी की Salary स्लिप है। और यहाँ जो पर सब एरिया है यहाँ पे TCF shop लिखा गया, क्योंकि ये जो टाटा मोटर्स में 2 3 4 शॉप है ना, तो press shop, paint shop, weld shop और जो पावर ट्रेन है, तो ये TCF यानी असेंबलिंग शॉप में जॉब करते हैं, तो ये उसी शॉप का नाम है। तो आप यहाँ पे और देखेंगे, यहाँ पे बैंक डिटेल्स है और यहाँ पे एम्प्लॉय का नेम रहता है, टिकट नंबर है, और यहाँ पे जो स्टाइपेंड लिखा गया है 9200, यही टाटा मोटर्स बेसिक Salary देती है। बेसिक Salary तो टाटा मोटर्स 9200 ही देती है, लेकिन आप यहाँ नीचे में देखते होंगे कि स्टाइपेंड में 9200 के बाद भी गुड अटेंडेंस अवार्ड भी दिया जा रहा है। तो हाँ, ये सब कुछ आपको ऐड किया जाएगा आपके Salary में, गुड अटेंडेंस अवार्ड जो कि कंटिन्यू 30 डेज अगर आप ड्यूटी करते हैं विदाउट एनी हॉलीडे तो आपको गुड अटेंडेंस अवार्ड दिया जाता है, जो कि टाटा मोटर्स अपने एम्प्लॉय को 3000 रुपीज़ देती है। लेकिन इनके Salary में आप एक और चीज़ देखेंगे, एडिशनल स्टाइपेंड जो कि 1800 रुपीज़ ऐड किया गया है। और इधर आप देख लें ये टोटल इनका Salary है, लेकिन इसमें से डिडक्शन किन किन चीज़ों के लिए, जैसे कि यहाँ पे दिया गया है ESI, canteen, transport और जो भी यहाँ डिडक्शन है आप देख लीजिए किन किन चीज़ों के लिए कितना कितना काटा गया है। तो 105 रुपीज़ ESI का डिडक्शन है और जो कैंटीन का है 350 रुपीज़ कट जाते हैं। और जो ट्रांसपोर्ट का जो यहाँ पे डिडक्शन चार्ज है वो 200 रुपीज़ है, जो अलग अलग डिस्टेंस वालों के लिए अलग अलग होते हैं। अगर आप टाटा कंपनी में लॉन्ग डिस्टेंस से आते हैं तो उसके लिए आपको इससे भी ज़्यादा चार्ज लगेंगे, लेकिन क्योंकि ये कम दूरी से आते हैं तो इसके लिए इनका कम चार्ज लगा है। तो अब फाइनली आप देख लीजिए कि फाइनली आखिर टोटल डिडक्शन के बाद इनकी Salary कितनी मिलती है इन हैंड। तो यहाँ इनका टोटल जो पेमेंट बनता है 14,000 रुपीज़ इनका बनता है, लेकिन यहाँ जो टोटल डिडक्शन है इनका 655 रुपीज़ इनका टोटल डिडक्शन है। उसके बाद नेट पे में आप देख लीजिए 13,345 रुपीज़ इनका इन हैंड Salary है। तो यही इन हैंड Salary आपको लास्ट में मिलने वाला है। तो यही आपको टाटा मोटर्स में मेन Salary आपको होगा। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो। अगर ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो इस मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि और भी लोगों को मालूम चल जाए कि टाटा मोटर्स में अगर जॉब करने से इन हैंड Salary आखिर मिलती कितनी है।
वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में नए जॉब नए वैकेंसी के साथ।